नमस्कार, बहुत स्वागत है, आप देख रहे हैं next9bhaktisagar में हूं आकाश। next9bhaktisagar की खास सीरीज में आज बात होगी मंदिरों की। जी हाँ, ये तो आप जानते ही हैं कि हिंदुस्तान में 33 करोड़ देवी देवताओं की पूजा की जाती है। यहाँ हर दिन किसी ना किसी भगवान के नाम होता है और दिन के हिसाब से हम भगवान का दीदार भी करते हैं। साथ ही सच्चे मन से सुबह हम नहा धोकर निवृत्त होकर पूजा पाठ और भगवान का व्रत करते हैं। ऐसा माना जाता है जो भी सच्चे मन से भगवान का दीदार या पूजा पाठ करता है तो प्रभु उसके सभी कलेश दूर कर देते हैं। तो आज हम आपको कुछ ऐसे मंदिरों के बारे में बताने वाले हैं जहां का प्रसाद काफी ज्यादा अजब गजब का होता है। अक्सर आपने देखा होगा जब आप किसी भी मंदिर में भगवान या देवी देवताओं की पूजा करने के लिए जाते हैं तो वहां आपको वहां के पुजारियों द्वारा प्रसाद दिया जाता है। लेकिन आज हम आपको ऐसे मंदिरों के बारे में बताएंगे जिन मंदिरों में प्रसाद अजब गजब का होता है। आपके सुनकर आप भी थोड़ा सा दंग रह जाएंगे। तो चलिए आपको बताते हैं आखिर कौन से हैं भारत देश के वो मंदिर जहां अजब गजब तरीके का प्रसाद मिलता है। जी हाँ, बीकानेर करनी माता मंदिर, राजस्थान के बीकानेर में स्थित यह मंदिर चूहों वाला मंदिर जाना जाता है। इसमें बहुत ज़्यादा संख्या में चूहे होते हैं और ऐसा कहा जाता है कि जो भी करनी माता मंदिर में जाता है उसको चूहों का झूठा प्रसाद दिया जाता है। यहाँ सबसे पहले माँ का दर्शन करने के बाद, पूजा पाठ करने के बाद या शाम के समय यूं कहें कि आरती करने के बाद चूहों को प्रसाद खिलाया जाता है। साथ ही उन चूहों में से फिर वो प्रसाद झूठा करके भक्तों को दिया जाता है। यहाँ पर रहने वाले चूहे माता की संतान माने जाते हैं और उनसे सबसे बड़ी खास बात यह है कि उस प्रसाद से कोई भी रोग नहीं होता है। उनको ग्रहण करने से माँ सबकी मनोकामना पूरी करती हैं। जगन्नाथ मंदिर, जगन्नाथ में आरंभ से ही होने वाली रथ यात्रा विश्व भर में लोगों की आस्था का केंद्र बन गई है। इस मंदिर में भगवान को प्रसाद के रूप में छप्पन व्यंजनों का भोग लगाया जाता है और उसके बाद वही छप्पन व्यंजन फिर भगवान के भोग के बाद भक्तों को वितरित किए जाते हैं और इसमें वह आनंद साथ ही आनंद बाजार के स्टॉल से इसे खरीद लेते हैं और उसके बाद इस प्रसाद को वहां वितरित कर भक्तों को दिया जाता है। वहीं आपको बता दें कामाख्या देवी मंदिर गुवाहाटी, हर वर्ष गुवाहाटी के कामाख्या देवी मंदिर में भक्त मेले का आयोजन किया जाता है। मेले के दौरान तीन दिन के लिए मां के दर्शन करने आम भक्तों के लिए बंद कर दिए जाते हैं और चौथे दिन जब मंदिर के द्वार खुलते हैं तो बहुत बड़ी संख्या में भक्तों का तांता वहां लग जाता है। साथ ही वहां आपको बता दें कि वहां प्रसाद के रूप में भक्तों को एक गीला कपड़ा दिया जाता है। जी हां, आप सुनकर थोड़ा दंग रह गए होंगे, लेकिन ये बिल्कुल सच है क्योंकि कहा जाता है कि ये कपड़ा मां के रज से भीगा हुआ होता है, इसलिए इसको काफी ज्यादा शुभ माना जाता है और बहुत से लोग इस कपड़े को वहां से लाकर अपने घर की तिजोरी, व्यापार या कारोबार या फिर यूं कहें कि अपने कार्यक्षेत्र में रखते हैं, जिससे माँ का आशीर्वाद उन्हें प्राप्त होता रहता है। वहीं आपको बता दें, चाइनीज काली मंदिर, कोलकाता चाइनीज के चाइनीज काली मंदिर में बहुत ज़्यादा भक्तों के लिए नूडल्स का प्रसाद दिया जाता है। जी हाँ, वहाँ पर भक्त अगर जाते हैं तो उनको प्रसाद में नूडल्स दिए जाते हैं। आपको बता दें, खबीस बाबा मंदिर सीतापुर, उत्तर प्रदेश के सीतापुर में स्थित खबीस बाबा मंदिर में शराब का प्रसाद अर्पित किया जाता है। अब आप सोच रहे होंगे कि आखिर ऐसा कौन सा ये चलन चला रहा है, लेकिन आपको बता दें कि वहां सबसे पहले खबीस बाबा के लिए शराब अर्पित की जाती है, उसके बाद उसी शराब को भक्तों में वितरित किया जाता है और भक्त बहुत ही सच्चे मन से उस प्रसाद को ग्रहण करते हैं और बाबा उनकी मनोकामना भी पूरी करते हैं। तो दर्शकों, आज के इस खास प्रोग्राम में बस इतना ही। हम फिर हाजिर होते हैं किसी अन्य जानकारी के साथ। तब तक के लिए आप देखते रहिए, बने रहिए next9bhaktisagar के साथ। नमस्कार।